थाने में दलित युवक संजु की मौत और बेरामी से पिटाई यह कोई पेली घटना नहीं है और नहीं कोई आखरी घटना है हमें असाद हुवे को बहुततर वर्ष हो गए हैं लेकिन क्या आज भी किसी थाने में जाके एक सामान्य नागरीक अपनी रपट लिखा सकता है दुर्भागे कि इंदोर जैसे महानागर के अंदर इस किसमत की पिटाई होती है अकबार में पढ़ने को मिल जाता है मंत्री पोच जाते हैं सकता पक्ष प्रती पक्ष अपनी अपनी बात कह देता है लेकिन पुलिस का जुल्म पुलिस के कारिबदती जो की त्यों चलती रहती है हमें इसके मूल में भी जाना होगा कि मूल क्या है आज के 25, 30, 20, 40 साल पेले भी ये सब होता था लेकिन एक जन्ता का एक जन्द प्रतिनिदी का डर भी रहता था था थानेदार के ओपर पुलिस में ओपर धीरे धीरे जो ब्रष्टाचार बढ़ा है जो नोडबंदी बड़ी है जो नियुक्तिया होती है आदमी जब अपने भोपाल में आका को देकर सब कुछ नियुक्तिया पाता है तो उसका दंब बढ़ जाता है पेले का अगबार में खबर छप जाती थी तो पुलिस हो या कोई भी अधिकारी हो वो दबाब में आता था उसे जनता का डर लगता था उसे डर लगता था अगबार का उसके प्रतिनिदी का आजकल डर नहीं लगता है आजकल आदमी हो गए कि वो उसका आदमी आदमी क्या करता है उसका आदमी उसका आदमी दलाली करता है दुर्भाग्य मैं ऐसा बोल रहा हूँ लेकिन राजनिती ने जिस दिशा में करवट लिए मैं उस दिशा की बाद कर रहा हूँ आपको यदि एसा नहीं होआ होता और यदि यहां जन्रप्रतिनेदी होते हैं यह जिम्मेदारों जागरुप पारिडिया होती राजनितिक दर होते हैं तो यह घटना है घटने के बाद दुबारा कोई टी आई करने की इम्मत नहीं करते हैं आज थानेदार कोई भी हो कॉंग्रेस का सरकार आ गया है कांग्रेस की सरकार आने के बाद आज इस्थिति ये है क्या आज भी थाने में जाकर कोई रपट लिखा पा रहा है जब थानेदार अपनी गाड़ी में जीप में निकलता है इस्थिति ये होती है कि जूबे वाला, सट्टे वाला, दारू वाला, अन्य प्रकार के गलत काम करने वाला बोलता है कि ये थानेदार मेरा आदमी है क्या जनता को इसा लगता है कि उसका आदमी है आज जनता उसके चेहरे से चेहरा आख से आख मिलाना चाहती है वो चेरह अपना गुमा लेती है, कोई ठेला वाला हो, कोई गुंटी वाला, कोई सबजी वाला हो, कोई दुकानदार हो, कोई ब्यापारी हो, कोई मजदूर हो, कोई किसान हो, वो ठानेदार को अपने आदमी नहीं समझता है, वो पुलिस वाले को अपने आदमी नहीं समझता जिससे दिन जनता को यह लगने लग जाएगा कि यह T.I. हमारा है, CSP, ASP हमारा है, यह पुलिस का इंस्पेक्टर हमारा है, उस दिन सच्छा लोग तंत्र होगा उसके लिए चाहिए जागरुपता, उसके लिए चाहिए जनता का दबाव, उसके लिए चाहिए मेडिया का दबाव, जिसका है सक्त अभाव.